Hello everyone, welcome to study point. Study point YouTube channel पर आपका स्वागत है। I hope आप लोग की स्टडीज़ बहुत ही अच्छी चल रही होगी। और इस पर्टिकुलर वीडियो में आज हम UPSSSC exam के लिए हिंदी के कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो में टोटल 50 क्वेश्चन है, जिसका पार्ट वन इसमें अपलोड किया जा रहा है, जिसमें हमने 30 क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। और आगे के जो 20 क्वेश्चन है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूँगी कल। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और शुरुआत करने से पहले अगर अभी तक आपने स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक करें अगर आपको लगे कि ये हेल्पफुल है आपके लिए। तो पहला क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख रहे हैं, निम्नलिखित में से किस आधुनिक भारतीय भाषा का विकास सौरसेनी अपभ्रंश से नहीं हुआ है? तो देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, जल्दीबाजी में क्वेश्चन गलत नहीं करना है। तो इसमें तो पहले हम लोग देख लेते हैं किसका जो है शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है। तो ये है राजस्थानी और ब्रज भाषा और खड़ी बोली। इनका जो है भारतीय भाषा का जो विकास हुआ ये शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है। तो जो अवधि है इसका शौरसेनी अपभ्रंश से नहीं हुआ है। तो ऑप्शन डी है हमारा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो संयुक्त व्यंजन होते हैं छ, त्रिंग, ज्ञा और श्रा। ठीक है, तो क्षत्रिय भी दिया है, त्रय भी दिया है, ज्ञा भी दिया है, श्रा नहीं दिया है और शा दिया है, तो ये नहीं होगा। तो ऑप्शन बी है हमारा करेक्ट आंसर। शाह जो है ये संयुक्त व्यंजन नहीं है। संयुक्त व्यंजन होते हैं शा, त्रि और ज्ञा और श्रा। क्वेश्चन है, वाङ्मय का संधि विच्छेद क्या होगा? डायरेक्ट आंसर इसका बता देते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करना है। तो इसका आंसर होगा वाक प्लस मय। ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा सही उत्तर। क्वेश्चन है, निश्चल में कौन सी संधि है? आपसे पूछा गया है संधि कौन सी है बतानी है। तो निश्चल में संधि होती है विसर्ग संधि। याद कर लीजिएगा, संधि से क्वेश्चन दो पूछे जाते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अशुद्ध वर्तनी है? अशुद्ध पूछा है तो कवित्री ये हमारा शुद्ध है, कवित्री ऐसे ही लिखते हैं, ज्योत्सना भी ऐसे लिखते हैं, वरहिणी विरहणी भी ऐसे लिखते हैं, महात्मा ये ऐसे नहीं लिखते हैं। तो ऑप्शन डी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। साथ साथ आपको याद कर लेना, कवित्री कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो कवित्री की मात्राएं आप ध्यान दे लीजिए। कवित्री एग्जाम में दो से तीन बार पूछा गया है। और ज्योत्सना को भी आप स्पेलिंग इसकी याद कर लीजिए, मात्राएं कैसी होती हैं। फिलहाल हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि अशुद्ध है। फिर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध वर्तनी है? इसी से संबंधित प्रश्न है ये। तो शुद्ध वर्तनी है आपको बतानी है। तो शुद्ध वर्तनी है जो है ये है वाल्मीकि। वाल्मीकि एकदम सही स्पेल किया गया है। ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। वाल्मीकि को ऐसे ही लिखा जाता है, याद कर लीजिए, क्वेश्चन कई बार रिपीट होते हैं।
हमारा दसवां प्रश्न है, हिंदी में सर्वाधिक प्रयोग होने वाला विराम चिन्ह कौन सा है? देखिए इस ये, ये जो क्वेश्चन है ये टो सीरीज़ की जो घटना चक्र की बुक आई है उससे क्वेश्चन लिए हैं। तो इसमें कुछ क्वेश्चन है, जैसे कि यहाँ पे सिक्स के बाद डायरेक्ट टेन क्वेश्चन आ गया, तो सात से जो नौ क्वेश्चन थे वो गद्य से थे। गद्य को पढ़ करके आपको इसका आंसर देना था। उस क्वेश्चन को मैं कल इंक्लूड करूँगी। तो उसके बाद दसवां क्वेश्चन लोग देखते हैं। क्वेश्चन है, हिंदी में सर्वाधिक प्रयोग होने वाला विराम चिन्ह कौन सा है? चार ऑप्शन दिया है, पूर्ण विराम, अल्प विराम, योजक और विस्मयादिबोधक। तो ये हो जाएगा अल्प विराम। कॉमा भी हम लोग कहते हैं इंग्लिश में। पूर्ण विराम का चिन्ह ऐसा होता है, ठीक है, विस्मयादिबोधक का ऐसा। और योजक का आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन है, हिंदी में सर्वाधिक प्रयोग होने वाला विराम चिन्ह कौन सा है? तो ये है अल्प विराम, कॉमा भी कहते हैं। तो ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा गुणवाचक विशेषण नहीं है? गुणवाचक विशेषण की बात की जा रही है तो पहले हम लोग देख लेते हैं कौन कौन सा गुणवाचक विशेषण है। तो पहला दिया है पुराना, ये गुणवाचक विशेषण होता है। काला भी होता है, गुण बताना होता है इसमें तो वो गुणवाचक विशेषण कहलाता है। मोटा भी ये गुणवाचक विशेषण है। दूसरा ये गुणवाचक विशेषण नहीं है। ऑप्शन बी है हमारा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा अरबी भाषा का शब्द है? चार ऑप्शन दिया है और इसका सही आंसर हो जाएगा जो गरीब है ये अरबी भाषा का शब्द है, तो बी हो जाएगा हमारा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समूहवाचक संज्ञा नहीं है? जो ग्रुप को बताएगा, एक समूह को दर्शाएगा, वो समूहवाचक संज्ञा होता है। तो आपको पता है सभा, एक सभा एक समूह है, समूहवाचक संज्ञा है। दल भी एक समूहवाचक संज्ञा है, गिरोह भी एक समूहवाचक संज्ञा है। तूफान ये समूहवाचक संज्ञा नहीं है, तो सी हो जाएगा हमारा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से संबंधवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो आपको बताना है संबंधवाचक कौन सा सर्वनाम है, तो ये है जो सो। ऑप्शन ए है हमारा करेक्ट आंसर, ये है हमारा संबंधवाचक सर्वनाम। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिएगा। चौदह क्वेश्चन हो गए हैं, पंद्रहवा क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग शब्द नहीं है? इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। तो स्त्रीलिंग शब्द जो नहीं है ये है दही। दही एक स्त्रीलिंग शब्द नहीं है। भूख, टोपी और प्यास ये स्त्रीलिंग शब्द है। ऑप्शन डी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, क्योंकि दही स्त्रीलिंग शब्द नहीं है। नारी का बहुवचन बताना है आपको, तो नारी का बहुवचन होगा नारियाँ, ठीक है, ऑप्शन ए है हमारा करेक्ट आंसर।
हमारा अगला प्रश्न है, हिमालय से गंगा निकलती है, वाक्य में कौन सा कारक है? चार ऑप्शन दिया है, तो से तो होता है अपादान से, तो अपादान कारक है इसमें, ऑप्शन डी है हमारा करेक्ट आंसर। कर्ता के साथ कर्ता ने यूज़ करते हैं, कर्म को संप्रदान में के लिए यूज़ करते हैं और अपादान में यूज़ होता है से, ठीक है। तो ऑप्शन डी है हमारा करेक्ट आंसर। हिमालय से गंगा निकलती है तो इसमें अपादान कारक का यूज़ हुआ है। क्वेश्चन है, दो या दो से अधिक धातुओं और दूसरे शब्दों के संयोग से या धातुओं में प्रत्यय लगाने से बनने वाली क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? तो ये कहलाती है यौगिक क्रिया। ऑप्शन बी है हमारा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नाइनटीन्थ है, जिस काल में एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया के होने पर निर्भर करता है वो कौन सा कहलाता है काल? तो वो कहलाता है हेतु हेतु मद भविष्य काल। ठीक है, ध्यान से पढ़ लीजिएगा, क्वेश्चन रिपीट हुआ है। जिस काल में एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया के होने पर निर्भर करता है वो कहलाता है हेतु हेतु मद भविष्य काल। ऑप्शन सी है हमारा सही उत्तर। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अंतःस्थ व्यंजन आपको बताना है। चार ऑप्शन दिया है, तो अंतःस्थ व्यंजन होते हैं या, रा, ला, वा। याद कर लीजिएगा बहुत ही ध्यान से, क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में से संबंधित। इक्कीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नि उपसर्ग का अर्थ है? तो नि उपसर्ग का अर्थ होता है निषेध भी होता है, अभाव भी होता है, विशेष भी होता है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। ध्यान से याद कर लीजिएगा ट्वेंटी वन क्वेश्चन को आप लोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? जिन शब्द शब्दों का उत्पन्न उत्पत्ति संस्कृत भाषा के शब्द से सेम होती है तो उसको हम लोग तत्सम शब्द कहते हैं। तो ये होता है संस्कृत के समान, ऐसा समझ सकते हैं हम लोग। तत्सम मतलब समान, इसमें संस्कृत से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं शब्द से रिलेटेड। तत्सम संस्कृत से ही उत्पन्न, तो ये हो जाएगा स्वर्ण। ठीक है, ये एक संस्कृत शब्द है। ऑप्शन बी है हमारा करेक्ट आंसर। सूरज, कुआं, कपूत, ये है तद्भव शब्द और स्वर्ण है तत्सम शब्द। ऑप्शन बी है हमारा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन है, गीत ने गीता ने आम खाया वाक्य में कौन सा काल है? तो ये है आसन्न भूत। ठीक है, ऑप्शन ए है हमारा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थानवाचक अव्यय है? तो स्थानवाचक आप देख ही रहे होंगे, यहाँ एक जगह के बारे में बता रहा है, यहाँ पर बैठिए, यहाँ पर खाना खाइए, तो ये एक स्थान के बारे में बता रहा है, एक प्लेस के बारे में बता रहा है। तो ऑप्शन सी है हमारा करेक्ट आंसर।
छब्बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है? तो संस्कृत भाषा से उत्पन्न शब्द तद्भव कहलाते हैं और संस्कृत के शब्द संस्कृत के समान वो तत्सम कहलाते हैं। तो तद्भव शब्द है हमारा अमीय, ठीक है, ऑप्शन ए है हमारा करेक्ट आंसर। अमृत मतलब होता है, अमी मतलब होता है अमृत। उलूक तत्सम शब्द है उल्लू का, हस्त तत्सम शब्द है हाथ का, इष्ट का तत्सम शब्द है ईंट का, ठीक है। तो अमीय हो जाता है तद्भव शब्द और इसका मतलब होता है अमृत, और ऑप्शन ए है हमारा करेक्ट आंसर। अमीय एक है तद्भव शब्द और उल्लू, हस्त और इष्टिका ये है तद्भव तत्सम शब्द और तद्भव हो जाएंगे अमीय। मुझसे बैठा नहीं जाता है में कौन सा वाच्य है? तो इसमें हो जाएगा भाववाच्य, ठीक है, ऑप्शन बी हमारा हो जाएगा सही आंसर। अट्ठाईसवां प्रश्न है, नयन में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो इसमें हुआ है अन, नयन, नय प्लस अन, नयन, ठीक है, ऑप्शन बी है हमारा करेक्ट आंसर। नयन में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है अन का। उनतीसवां प्रश्न है, विचार में एक प्रत्यय लगाने से कौन सा शब्द बन जाता है? तो ये बन जाता है वैचारिक। कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, इसको आप लोग ध्यान से याद कर लीजिएगा। विचार में एक प्रत्यय लगाने से वैचारिक बन जाता है। देखिए इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है थर्टी है और इसके आगे जो थर्टी वन से और फिफ्टी तक के क्वेश्चन होंगे वो मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूँगी कल, और उन क्वेश्चन को भी आप लोगों को पढ़ लेना है। फिलहाल हम लोग थर्टी क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो जो शुद्ध है डायरेक्ट बता देती हूँ बिना टाइम वेस्ट किए, सारा राज्य उसके लिए थाती था, ठीक है, ऑप्शन ए है हमारा करेक्ट आंसर। ये वाक्य शुद्ध है। देखिए ये क्वेश्चंस थे वन टू थर्टी जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल लगे तो उसको लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you so much for watching. Thank you.